नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूँ कीर्ति सिंह। जिस तरह से राज्य में कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए इस संक्रमण के चेन को तोड़ने के लिए पिछले तीन सप्ताह से राज्य में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह यानी कि मिनी लॉकडाउन लगाया गया था। हालाँकि आशंका जताई जा रही थी कि इस बार तीन जून के बाद से ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि राज्य में बहुत तेज़ी से कोरोना संक्रमण में गिरावट देखे जा रहे हैं। लेकिन कल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन प्राधिकार के द्वारा एक बैठक रखी गई थी, जिस बैठक में ये निर्णय लिया गया है कि अब 10 जून तक ये स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह बढ़ा दिया गया है। हालाँकि नियमों में किसी तरह की बदलाव नहीं की गई है, उसी तरह से कड़ाई रखी गई है जिस तरह से पिछले स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह यानी कि मिनी लॉकडाउन जिस तरह से चल रहा था उसी तरह से अगले 10 जून तक ये चलता रहेगा। और साथ ही बताया गया है कि शादी विवाह जैसे समारोह को भी करने की अभी इजाज़त नहीं दी गई है। इसके साथ ही रांची समेत बाकी के नौ जिलों में कपड़ों के दुकान, जूता और बाकी के जो अलग दुकान है स्टेशनरी जैसे, इन दुकानों को खोलने की अनुमति नहीं दी गई है। वहीं अगर बात करें कि और कौन से नियम में बदलाव है, तो इस तरह के कोई बदलाव नहीं है। सुबह के छः बजे से दोपहर दो बजे तक दुकानें खुली रहेंगी। जिस तरह से पहले से सब कुछ चला आ रहा था वैसे ही चलते रहेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि हालाँकि इस वक्त हमारा राज्य, हमारे राज्य में कोरोना संक्रमण में सुधार देखे जा रहे हैं, लेकिन अगर 10 जून तक अगर हमने इस पर काबू पा लिया और इस चेन को तोड़ दिया तो पूरी तरह से हमारा प्रदेश झारखंड मुक्त हो जाएगा। इसलिए ये निर्णय लिया गया है। उन्होंने कहा कि ऐसे तो हमारे राज्य में कोरोना संक्रमण की दर में गिरावट आई है, लेकिन अगर 10 जून तक इस संक्रमण को बढ़ा दिया, इस संक्रमण से बचने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को बढ़ाया जाए तो पूरा राज्य कोरोना मुक्त हो जाएगा। इसलिए ये बड़ा निर्णय लिया गया है। हालाँकि लोगों में भी इसकी अच्छी प्रतिक्रिया आ रही है। लोगों का भी कहना है कि बिल्कुल सरकार के तरफ से सही कदम लिया गया है। अब देखना ये है कि अगले 10 जून तक किस तरह से लोग नियमों का पालन करते हैं और सचमुच अगर इसी तरह चलता रहा तो एक ना एक दिन हमारा राज्य और पूरा देश कोरोना संक्रमण से मुक्त हो जाएगा। बाकी की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे Asia News India के साथ। रांची।